हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है। मेरा नाम राघवेंद्र सिंह है और आज मैं पढ़ाने वाला हूं क्लास नाइन्थ का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है ग्रेविटेशन। इस चैप्टर में बच्चों हम पढ़ेंगे तीन मेन टॉपिक। पहला टॉपिक आपको जैसा दिख रहा है ग्रेविटेशन है। दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे फ्री फॉल एंड मास क्या होता है उसके बारे में जानेंगे, और थर्ड टॉपिक रहेगा थ्रस्ट एंड प्रेशर। ठीक है, लेकिन अभी के सेशन में हम पढ़ेंगे सबसे पहला टॉपिक जिसका नाम है ग्रेविटेशन। तो ये रहा हमारा फर्स्ट टॉपिक जिसको हम पढ़ना शुरू करते हैं। तो शुरू करें, चलिए आगे चलते हैं और सबसे पहले हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं ताकि ग्रेविटेशन को समझ सकें, है ना। तो बच्चों एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ दो पिक्चर दिखाई दे रही है, है ना, साफ साफ दिखाई दे रही है। पहली पिक्चर है स्काई डाइविंग की, जिसमें प्लेन से, प्लेन जब आसमान में होता है तो वहां से जंप करते हैं। अक्सर आपने पैराशूट से जंप करते हुए आर्मी के लोगों को देखा होगा, है ना, पैरा कमांडोज को। फिर नेक्स्ट आप देख रहे हो तो जो टूरिस्ट होते हैं उनको बंचिंग जंपिंग का बहुत शौक होता है। तो बंचिंग जंपिंग में पैर में एक इलास्टिक रस्सी या कमर में इलास्टिक रस्सी बांधकर बहुत ऊंचाई से कूद जाते हैं लोग, उनको बहुत ही एक्साइटमेंट लगता है, है ना। तो कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर हम हाइट से ड्रॉप करें तो वो हमेशा अर्थ के तरफ ही गिरती है, ये तो बात आपको भी पता है। लेकिन क्या इसके पीछे का कारण, रीजन पता है आपको? नहीं ना। तो वही रीजन बताने तो मैं इस चैप्टर में आया हूं, और रीजन आपको पता है, रीजन है ग्रेविटेशनल फोर्स। जी हाँ, तो इसके बारे में हमको बताया किसने? हमको बताया आइजैक न्यूटन ने। ठीक है, तो थोड़ा उस पर चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, आप बॉल को भी ड्रॉप करो, आप एक प्लास्टिक का बॉल, रबड़ का बॉल ले लो और उसको एक हाइट से ड्रॉप करो, कहां जाएगा? ऊपर की नीचे? नीचे धरती की तरफ, है ना। यानी हर ऑब्जेक्ट को अगर हम हाइट से ड्रॉप कर रहे हैं तो वो अर्थ के तरफ ही गिरती है। ठीक है, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, है ना। तो इसके पीछे कौन सा फोर्स इन्वॉल्व है? अब आपके दिमाग में क्लिक कर रहा होगा, ये ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही है, और उसी फोर्स के बारे में हमको इस चैप्टर में पढ़ना है। ठीक है, चलिए कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, चलिए आपके सामने कुछ और एग्जाम्पल दिख रहे हैं आपको। जी हाँ, यहाँ पहले एग्जाम्पल में क्या दिख रहा है? पहले एग्जाम्पल में सोलर फैमिली के बारे में यहाँ पिक्चर दिया हुआ है, सौर परिवार हमारा, जिसमें सन भी है, प्लैनेट्स भी हैं। तो आपको क्या दिख रहा है, कितने प्लैनेट्स हैं? आठ प्लैनेट्स हैं अपने सोलर फैमिली में। नौ थे लेकिन प्लूटो को हटा दिया गया। अब आठों प्लैनेट जिसमें से एक अपनी अर्थ भी है, ये सन के क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। जैसे आपको पता है कि एक साल तीन सौ पैंसठ दिन में जो अर्थ है वो सन का पूरा चक्कर लगा लेती है। तो आखिर इसके पीछे जो फोर्स है वो कौन सा है? आखिर किसी फोर्स के वजह से ही तो सारे प्लैनेट किसका चक्कर लगा रहे हैं, किसके अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, सन के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं। तो वो फोर्स कौन सा है?
फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहां आप क्या देख रहे हो, अर्थ का एक ही नेचुरल सैटेलाइट है जो है मून, और मून आपको पता है अर्थ के चारों तरफ क्या करता है, रिवॉल्व। ठीक उसी तरह जैसे प्लैनेट्स सन के चारों तरफ रिवॉल्व करते हैं, ठीक उसी तरह मून भी अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व करता है। तो क्या यहां भी कोई फोर्स होगा? जरूर। तो ये दोनों एक्टिविटीज, ये दोनों घटनाएं बिना किसी फोर्स के मुमकिन नहीं है। कोई ना कोई फोर्स जरूर होगा जो प्लैनेट को मजबूर कर रहा है सन के चारों तरफ घूमने में, और वही इस मून को भी मजबूर कर रहा है अर्थ के चारों तरफ घूमने में। अब क्या ये दोनों फोर्स एक ही नेचर का है, मतलब एक ही टाइप का है? ये किसने बताया? ये बताया हमारे आइजैक न्यूटन जी ने। जी हाँ, तो इन ऑल these cases, अभी तक आपने जितने भी पिक्चर देखे, अभी आपने स्काई डाइविंग का पिक्चर देखा जिसमें एक आदमी प्लेन से कूद रहा है तो धरती की तरफ गिर रहा है, बॉल ऊपर फेंकते हैं नीचे गिरती है कुछ ऊंचाई पे जाने के बाद, है ना, मून अर्थ का चक्कर लगा रहा है। इन सभी केसेस में there must be some force acting on the object, जरूर कोई ना कोई फोर्स इन ऑब्जेक्ट पे लग रहा होगा जिसके कारण ऐसी घटनाएं हो रही हैं। और वो फोर्स कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। ये बताया किसने? आइजैक न्यूटन ने। तो वही लिखा है, Isaac Newton could grasp that same force is responsible for all these reason, यानी ये सभी घटनाओं के पीछे एक ही प्रकार का फोर्स है, एक ही नेचर का फोर्स है, और वो फोर्स कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स। यानी जो प्लैनेट्स हैं वो सन के चारों तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही रिवॉल्व कर रहे हैं, मून भी अर्थ के चारों तरफ ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही रिवॉल्व कर रहे हैं, है ना। स्काई डाइविंग में जब हम प्लेन से जंप करते हैं तो हम धरती की तरफ गिर रहे हैं, उसके पीछे भी ग्रेविटेशनल फोर्स है। यानी इन तमाम एग्जाम्पल्स में फोर्स एक ही है, और ये बताया किसने? आइजैक न्यूटन ने। और वो फोर्स कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स का भी फॉर्मूला क्या है, अभी बहुत सारी चीजें हैं जो अब हम पता करेंगे, है ना। चलिए आगे चलते हैं। तो क्या लिखा है, हमको पता है कि moon goes around the earth, जी हाँ हम जानते हैं। An object when thrown upward, जब हम किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंकें तो वो कुछ हाइट पे जाने के बाद फिर नीचे गिरता है, reaches a certain height and then falls downward, है ना। तो आखिर इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण आइजैक न्यूटन ने क्या बताया था? ग्रेविटेशनल फोर्स। अब आखिर आइजैक न्यूटन को ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में आइडिया आया कहां से? तो इसके पीछे कहानी है, जो कहानी, जो स्टोरी कितनी सच है इसके बारे में तो मुझे नहीं पता, क्योंकि इसका कोई प्रूफ है नहीं। ऐसा कहा जाता है, अब वो कितना सच है कितना झूठ ये नहीं पता, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि एक किताब को पढ़ने के लिए आइजैक न्यूटन एक सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे। तभी एक सेब, एक एप्पल टूटकर इनके सिर पे गिरा टपाक से। अब जब सर पे गिरा तो इनको तो पहले चोट लगी, लेकिन तभी दिमाग में एक क्वेश्चन उठा कि ये सेब मेरे ऊपर यानी नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं चला गया। तो अब इनके दिमाग में ये जो क्वेश्चन उठा तो ये बहुत ही परेशान होने लगे, क्योंकि इनको अब इसका आंसर खोजना था। एकदम धुन सवार हो गई कि नहीं मुझे पता करना है इसके पीछे आंसर क्या है, इसके पीछे आंसर क्या है, सेब क्यों नीचे ही गिरा। तो इन्होंने बाद में यह बताया कि सेब का धरती की तरफ गिरना और चंद्रमा का अर्थ के तरफ चक्कर लगाना, अर्थ के चारों ओर, प्लैनेट्स का सन के चारों ओर चक्कर लगाना, इन सभी फिनोमिना एक्टिविटीज के पीछे एक ही फोर्स है, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। वही इन्होंने बताया, है ना। तो he thought if the earth can attract an apple can it not attract the moon. मतलब उनके दिमाग में पहले ये क्वेश्चन उठा कि अगर अर्थ एप्पल को अट्रैक्ट कर रही है जिसके वजह से एप्पल नीचे गिर रहा है, तो क्या इसी फोर्स के कारण वो मून को भी अट्रैक्ट कर रही है? तो बाद में पता चला हाँ ये सेम फोर्स है, अलग नहीं है, है ना। फोर्स का सेम कहने का मतलब फोर्स का नेचर सेम है, ठीक है, समझ में आया। तो ये आइजैक न्यूटन ही थे जिन्होंने ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पूरी दुनिया को बताया। तो अब मजाक में कहा जाए कि अगर सेब नहीं गिरा होता तो शायद आइजैक न्यूटन की दिमाग की बत्ती नहीं जली होती, लेकिन ये सब कहने की बातें हैं। लेकिन ये तो सत्य है कि कभी ना कभी आइजैक न्यूटन ने ऐसा सोचा होगा कि आखिर सेब नीचे ही क्यों गिरा, तो बाद में जब पता लगाया तो उन्होंने बोला ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, ठीक है। चलिए, तो ये तो पता चल गया कि उन बोथ केसेस, बोथ केसेस मतलब एप्पल का धरती पे गिरना और चंद्रमा का, मून का अर्थ के चारों तरफ घूमना, इन दोनों एक्टिविटीज में एक ही फोर्स काम कर रहा है, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। लेकिन इनके दिमाग में, इनके दिमाग में बहुत सारे जो डाउट आए थे तो इन्होंने उसका क्लियर कर दिया। क्या क्लियर किया कि he argued that at each point of its orbit. तो अब पहले आप इस डायग्राम को देखो, यहां देखो, यहां क्या हो रहा है, जो मून है वो अर्थ के चारों तरफ एक निश्चित ऑर्बिट में क्या कर रहा है, घूम रहा है ना। तो वही बोल रहे हैं कि आर्ग्यू that ही, यानी आइजैक न्यूटन ने यह आर्ग्यू किया कि हर पॉइंट पे the moon falls towards the earth, मतलब कि आखिर ये अर्थ है और ये मून है, तो हर पॉइंट पे जो अर्थ है वो मून को अपनी तरफ क्या कर रही है, खींच रही है। तो अगर अर्थ मून को अपनी तरफ खींच रही है तो मून को तो गिर जाना चाहिए, किस पे, अर्थ की तरफ। लेकिन ऐसा होता नहीं है, है ना। मून गिर नहीं रहा है, बस मून क्या कर रहा है, चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, लेकिन जो फोर्स है वो फोर्स अर्थ की तरफ, अर्थ क्या कर रहा है, कुल मिला के अर्थ मून को अपनी तरफ खींच रहा है। लेकिन इस खींचाव के कारण जो मून है वो ऐसा नहीं है कि आके धरती पे गिर गया, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये दिमाग में क्वेश्चन उठा। तो इसको आइए समझते हैं एक सिंपल एक्टिविटी से। So it must be attracted by the earth but we do not really see the moon falling towards the earth. मतलब अर्थ मून को अट्रैक्ट तो करता है, लेकिन कभी हमको मून अर्थ पे गिरता हुआ दिखाई नहीं दिया, ठीक है। तो इसके पीछे हम कारण इसका जानने की कोशिश करते हैं। तो चलो इसको, इसके लिए एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। Let us try to understand the motion of the moon by an activity. मतलब मून पे हम फोर्स लग रहा है तो ये धरती पे क्यों नहीं गिर रहा है, क्यों ये अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, इसको हम एक एक्टिविटी से समझते हैं। अब इस एक्टिविटी में क्या करना है, ऐसा करना है जो हमने पहले भी किया है। आपने कभी भी ऐसा किया होगा जरूर कि रस्सी में पत्थर लगा के छोटा-छोटा कंकड़ उसको घुमाया होगा। तो बस वही तो करना है, जैसा कि आप यहाँ डायग्राम में देख रहे हैं। यहाँ क्या दिख रहा है, एक लड़के ने क्या हुआ, धागा यानी थ्रेड लिया और थ्रेड के एक एंड पे एक छोटा सा स्टोन टाई कर दिया। फिर hold the other end of the thread, यानी मैंने यहां स्टोन टाई करने के बाद अब मैंने रस्सी का, धागे का, थ्रेड का दूसरा सिरा, दूसरा एंड पकड़ लिया और उसको घुमाने लगा, है ना, एंड विर्ल इट अराउंड, जैसा कि पिक्चर में, फिगर में दिखाया गया है। अब ध्यान से इसका मोशन देखिए, मोशन कुछ ऐसा होगा, है कि नहीं, बिल्कुल ऐसा होगा। तो आपने भी ऐसा जरूर किया होगा। तो इस मोशन को जरा ध्यान से देखो। तो इस मोशन में क्या लग रहा है, रिलीज द थ्रेड। अगर ऐसे नचाते नचाते अगर आप धागा छोड़ दो तो जिस मोमेंट पे ये स्टोन होगा, पत्थर होगा, वो उसी के स्ट्रेट लाइन में चला जाएगा, है ना। और अगर आप धागा नहीं छोड़ते हो, लगातार घुमाते रहते हो, तो जो स्टोन है वो क्या होगा, स्टोन एक सर्कुलर पाथ में आपके जो सेंटर है, जैसे ये आपका जो हाथ है ना, ये हाथ क्या हो गया, ये तो सेंटर हो गया। तो अगर आप धागे को नहीं छोड़ते हो, लगातार धागे को घुमाते हो, तो जो पत्थर है वो एक सर्कुलर पाथ में क्या करेगा, मूव करता रहेगा, है ना। वही तो लिखा है, before the thread is release, मतलब थ्रेड रिलीज करने से पहले जो स्टोन था वो एक सर्कुलर पाथ में क्या कर रहा था, एक सर्टेन स्पीड से मूव कर रहा था, ठीक है। लेकिन हर डायरेक्शन, हर पॉइंट पे इसका डायरेक्शन बदल रहा है, है ना। देखो है ना। अभी यहाँ था तो इसका डायरेक्शन ऐसे था, अभी यहाँ इसका डायरेक्शन ऐसे है, अभी देखो यहाँ आ गया तो इसका डायरेक्शन ऐसे हो गया, अभी देखो यहाँ आ गया तो डायरेक्शन ऐसे हो गया। तो मतलब मैग्नीट्यूड नहीं बदल रहा, ये जो पत्थर जो गोल गोल घूम रहा है इसका मैग्नीट्यूड नहीं बदल रहा, बस क्या बदल रहा है, इसके, अ, स्पीड का डायरेक्शन बदल रहा है। हर पॉइंट पे, हर पॉइंट पे आप कोई भी पॉइंट ले लो, डायरेक्शन बदल रहा है, स्पीड का मैग्नीट्यूड नहीं बदल रहा, बस डायरेक्शन बदल रहा है। तो ऐसा क्यों हुआ, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि ये पत्थर आराम से गोल गोल घूम रहा है और हर पल उस पत्थर की जो स्पीड है उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। और डायरेक्शन अगर चेंज हो रही है तो हम कहेंगे कि वेलोसिटी चेंज हो रही है, है ना, क्योंकि वेलोसिटी में दो चीजें होती हैं, एक होती है मैग्नीट्यूड और दूसरी चीज क्या होती है, वो होता है इसका डायरेक्शन। दोनों में से कोई भी बदल गया तो हम कहेंगे वेलोसिटी चेंज हो गई, और वेलोसिटी का चेंज होना मतलब एक्सेलरेशन। तो यहाँ डायरेक्शन हर समय चेंज हो रहा है ना, किसके, वेलोसिटी का, पत्थर की जो वेलोसिटी है उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो इसका मतलब पत्थर में क्या है, एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन है तो जरूर कोई ना कोई फोर्स होगा, क्योंकि फोर्स का फॉर्मूला ही होता है मास इनटू एक्सेलरेशन। तो अगर एक्सेलरेशन है तो कोई फोर्स है, तो वो फोर्स क्या कर रहा है, वो फोर्स इस पत्थर को गोल गोल घुमा रहा है इस सेंटर के अराउंड। और ऐसा फोर्स जो हमेशा पत्थर को गोल गोल घुमा रहा है, जो कि हमेशा सेंटर की तरफ लग रहा है, ऐसे ही फोर्स को क्या कहा जाता है, सेंट्रीपीटल फोर्स। तो वही लिखा है, the force that causes this acceleration. ये जो एक्सेलरेशन पत्थर का जो रिस्पॉन्सिबल है वो कौन सा फोर्स रिस्पॉन्सिबल है, तो वो ऐसा फोर्स रिस्पॉन्सिबल है जो कि बॉडी को, पत्थर को सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, और इस फोर्स का डायरेक्शन हमेशा किधर लग रहा है, सेंटर की तरफ, है ना। इसी फोर्स के कारण इस पत्थर की और ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है, जिसके कारण, कारण पत्थर एक्सेलरेटेड है, और एक्सेलरेटेड है तो इस पे जरूर कोई ना कोई फोर्स लग रहा होगा, और ये फोर्स लग किधर रहा है, सेंटर की तरफ। और ऐसे फोर्स को हम क्या कहेंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि ये सेंटर की तरफ लग रहा है। और इसी सेंट्रीपिटल फोर्स के वजह से पत्थर गोल गोल घूम रहा है। ठीक वैसे ही तो अर्थ सन के चारों तरफ घूम रही है, है ना, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स एक तरीके का सेंट्रीपिटल फोर्स ही हो गया ना। अब यहाँ आप मान लो जहाँ हमारा हाथ था वहाँ मान लो सन, और जहाँ हमने पत्थर बांधा था वहाँ मान लो अर्थ।
तो सन का और अर्थ के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स है जो कि सेंटर की तरफ लग रहा है, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स का नेचर क्या हो गया, एक तरीके का सेंट्रीपिटल फोर्स हो गया जो कि अर्थ को चारों तरफ घुमा रहा है, जैसा कि पत्थर चारों तरफ घूम रहा था। साबित हुआ? तो अब आपको पता चल गया कि आखिर क्यों मून अर्थ के चारों तरफ घूम रहा है, क्योंकि अर्थ के वजह से जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है मून पे, वो ग्रेविटेशनल फोर्स सेंटर की तरफ लग रहा है। सेंटर पे कौन है? अर्थ, और चारों तरफ कौन घूम रहा है? मून। तो सेंटर की तरफ यानी अर्थ की तरफ लग रहा है, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स का नेचर ठीक वैसे ही है जैसे सेंट्रीफ्यूटल फोर्स का होता है। और इसके वजह से जैसे पत्थर गोल गोल घूम रहा था जब हम बांध कर उसको घुमा रहे थे, ठीक वैसे ही ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण मून चारों तरफ घूम रहा है, किसके? अर्थ के, है ना। तो साबित हो गया। तो this force is called centripetal force. In the absence of this force the stone flies off along the straight line. मतलब अगर ये सेंट्रीपिटल फोर्स खत्म कर दे तो ये गोल गोल पत्थर घूमना बंद कर देगा, और जिस पॉइंट पर हमने ये फोर्स खत्म किया था उस पॉइंट पे जो पत्थर है उसके स्ट्रेट लाइन हमेशा जाएगा, ठीक है। और ये स्ट्रेट लाइन हमेशा टेंजेंट होगी। समझ में आया? चलिए, तो अब आपको ये समझ में आ गया पूरी तरीके से कि आखिर कोई भी ऑब्जेक्ट अगर किसी ऑब्जेक्ट, दूसरे ऑब्जेक्ट के चारों तरफ गोल गोल सर्कुलर पाथ में घूम रही है तो जरूर कोई ना कोई सेंट्रीपिटल फोर्स है जो सेंटर की तरफ लग रहा है, जो उस ऑब्जेक्ट के वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज कर दे रहा है और इसके वजह से वो गोल गोल घूम रहा है। और अर्थ के केस में, अर्थ और सन के केस में या सन और मून के केस में वो सेंट्रीपिटल फोर्स कौन सा है? ग्रेविटेशनल फोर्स है। यानी ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स बनकर काम कर रहा है, है ना, और मजबूर कर रहा है मून को कि तुम मेरे चारों तरफ घूमो, मतलब अर्थ के चारों तरफ घूमो, है ना। चलिए अब यहां देखो क्या लिखा है, the motion of the moon around earth is due to the centripetal force. और वो सेंट्रीपिटल फोर्स कौन सा है, मतलब वो फोर्स कोई अलग सा नहीं है, ग्रेविटेशनल फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स बन जाता है, है ना। ठीक है, जैसे कि बाइक या गाड़ी कौन चलाता है? ड्राइवर। मैं बन गया ड्राइवर। तो उसी तरह किसी ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ में कौन घुमाता है? सेंट्रीपिटल फोर्स। अब सेंट्रीपिटल फोर्स कौन बन गया? ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स बन गया। ठीक वैसे ही जैसे मैं ड्राइवर बन गया था, है ना। तो कोई भी गाड़ी चलाए, चाहे मैं चलाऊं, चाहे मेरे पापा चलाए, चाहे मेरे भाई चलाए, कोई भी गाड़ी चलाएगा तो ड्राइवर ही कहलाएगा ना। उसी तरह कोई भी फोर्स हो जो सेंटर की तरफ लगे वो सेंट्रीपिटल फोर्स कहलाएगा। अब चाहे वो ग्रेविटेशनल फोर्स हो, चाहे कोई दूसरा फोर्स हो। और यही फोर्स के कारण ऐसा हो रहा है कि मून अर्थ की तरफ घूम रही है चारों तरफ, है ना। समझ में आ गया। If there were no such a force, moon would pursue a uniform straight line motion. जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर सेंट्रीपिटल फोर्स खत्म हो जाए तो जो पत्थर हम नचा रहे थे वो स्ट्रेट लाइन में जाएगा, ठीक वैसे ही मून भी अगर ये ग्रेविटेशनल फोर्स खत्म हो जाए तो मून स्ट्रेट लाइन में जिस पॉइंट पे ये ग्रेविटेशनल फोर्स खत्म होगा उस पॉइंट के से जो टेंजेंट लाइन होगी उसके अलोंग ये मून चला जाएगा, है कि नहीं। लेकिन ग्रेविटेशनल फोर्स खत्म होने वाला है नहीं, तो ऐसा कभी होगा ही नहीं कि जो मून है वो स्ट्रेट लाइन पे चला जाए, उसको तो चक्कर ही लगाना पड़ेगा, है कि नहीं। चलिए, अब जो आइजैक न्यूटन के साथ हुआ कि सेब धरती के तरफ गिरा, कभी आपने दिमाग में नहीं आया कि आखिर सेब ही क्यों धरती की तरफ गई, क्यों धरती क्यों नहीं सेब की तरफ आ गया, है ना। ग्रेविटेशनल फोर्स तो दोनों एक दूसरे पे लगा रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है कि क्यों ऐसा क्यों हो रहा है क्यों कि हमें सेब ही चलता हुआ दिखाई दे रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? अर्थ क्यों नहीं अट्रैक्ट हो रही है, अर्थ क्यों नहीं ऊपर आ गई सेब की तरफ? ठीक है, अब इसको हम समझते हैं। देखो, न्यूटन ने लॉ ऑफ मोशन में कितने लॉ दिए? तीन लॉ। तो थर्ड लॉ ये कहता है every action has equal and opposite reaction. Her force का एक इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन में एक फोर्स मिलता है जिसे हम रिएक्शन कहते हैं। हर एक्शन का रिएक्शन मिलता है। तो इसका मतलब अगर अर्थ एप्पल को अट्रैक्ट कर रही है तो एप्पल भी अर्थ को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। लेकिन फिर हमको चलते हुए केवल एप्पल ही दिखाई देता है, गिरते हुए एप्पल ही दिखाई देता है, अर्थ चलती हुई नहीं दिखाई देती। तो उसके पीछे सेकंड लॉ है। तो सेकंड लॉ क्या कहता है? सेकंड लॉ कहता है F equal to M A. क्या कहता है? F equal to M A. तो अगर हमने फोर्स कांस्टेंट कर दिया, फोर्स कांस्टेंट है तो m इंटू ए बराबर कांस्टेंट, तो m एक्सेलरेशन बराबर क्या हो जाएगा? Acceleration is inversely proportional to m हो जाएगा, है ना। इसका मतलब ये कि जिस ऑब्जेक्ट का मास बहुत कम वो एक्सेलरेट करेगी, और जिसका मास बहुत ज्यादा वो एक्सेलरेट बहुत कम होगी। तो किसका मास ज्यादा है, धरती का कि एप्पल का? धरती का, यानी अर्थ का मास बहुत ज्यादा है, इन्फानाइट टाइम्स ज्यादा है किसके? एप्पल के कंपैरिजन में। तो क्योंकि अर्थ का मास बहुत ज्यादा है इसीलिए अर्थ का एक्सेलरेशन इतना कम होता है कि वो ना के बराबर होता है, इसीलिए हमको अर्थ एक्सेलरेटेड नहीं दिखाई देती। लेकिन सेब क्योंकि मास कम होने की वजह से सेब में हमको एक्सेलरेशन, एप्पल में एक्सेलरेशन दिखाई देता है, लगातार उसकी वेलोसिटी बढ़ती रहती है जब वो नीचे गिरता है।
तो सारा खेल किसका है? मास का, है ना। मास में कम होने के कारण, एप्पल का मास अर्थ के कंपैरिजन में कम होने के कारण, सिर्फ कम नहीं बहुत कम होने के कारण ऐसा होता है कि जो एप्पल है वो अर्थ की तरफ, अ, मूवमेंट करता हुआ दिखाई देता है। अब समझ में आया? तो यहां से अब आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। तो mass of an apple is negligibly small compare to that of earth, so we do not see earth moving towards apple. What we see? We see apple moving towards earth, है ना। मास का खेल है, ठीक है। चलो आगे चला जाए। चलो अब देखो, in our solar system all planets go around the sun by arguing the same way. मतलब कि जैसे एप्पल अर्थ की तरफ गिरा तो वहां फोर्स क्या लगा? ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक वही फोर्स क्या कर रहा है? प्लैनेट्स को भी मजबूर कर रहा है कि तुम सन के चारों तरफ चक्कर लगाओ। तो इसका मतलब चाहे मून चक्कर लगाए अर्थ का, चाहे प्लैनेट चक्कर लगाए, चाहे एप्पल अर्थ की तरफ गिरे, इन सभी एग्जाम्पल्स में एक ही फोर्स है और वो फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स। क्लियर हुआ? चलो अब ये तो समझ में आ गया। तो ये बात न्यूटन जी ने सबको अच्छे से बता दी कि देखो बेटा, बच्चों लोग, बड़े लोग, सबको, पूरे धरती पे जितने लोग थे सबको ये बता दिया कि ये सारी घटनाएं एक ही कारण की वजह से हो रही है, वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। तो इसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो कि ऑब्जेक्ट्स के बीच में लगता है उसे ही हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं, है ना। लेकिन इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन हम अभी देखेंगे, है ना। तो उस प्रॉपर डेफिनेशन के लिए हमको यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ना पड़ेगा। यानी ये यूनिवर्सल क्यों है? यूनिवर्सल इसलिए है कि हर जगह लग रहा है, ब्रह्मांड में कहीं भी हो। देखो ब्रह्मांड में सन और अर्थ के बीच में भी लग रहा है, सन और जुपिटर के बीच में भी लग रहा है, सन और मून के बीच में भी लग रहा है, है ना। और धरती पर सन, धरती पर अर्थ और किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के बीच में भी लग रहा है। तो ब्रह्मांड में कहीं भी चले जाओ ग्रेविटेशनल फोर्स लगता ही लगता है। तो यूनिवर्स में हर जगह लग रहा है, इसीलिए ये यूनिवर्सल लॉ है, क्योंकि यूनिवर्स में हर जगह लगता है, है ना। अब क्या कहता है यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन? तो अभी आपने क्या देखा, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसके बीच, दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो एक दूसरे को अट्रैक्ट करने की क्षमता है, फोर्स है, उसी फोर्स को ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। लेकिन इस फोर्स का एक नियम है जो कि यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहलाता है, क्योंकि ये यूनिवर्स में हर जगह लगता है। आइए इसी को जानते हैं, ठीक है। तो ये नियम ये कहता है कि अगर दो ऑब्जेक्ट हैं तो दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है इनके प्रोडक्ट ऑफ देयर मासेस। मतलब इन दोनों ऑब्जेक्ट का जो मास होगा मान लेते हैं M1 M2, तो M1 और M2 का जो प्रोडक्ट है वो ये होगा, और इन दोनों मास के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कौन? ग्रेविटेशनल फोर्स। एक बात तो ये कहता है, और साथ ही साथ एक और बात कहता है क्या? Inversely proportional to the square of the distance between them. इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में जो डिस्टेंस है, मान लेते हैं डिस्टेंस कहां से नापेंगे, मेजर कहां से करेंगे, सेंटर से। तो इन दोनों के सेंटर से जो डिस्टेंस है दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में वो डी है। तो इस डिस्टेंस का क्या स्क्वायर, स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल है कौन? फोर्स। तो इसका मतलब ये बना कि नहीं, force is inversely proportional to distance का स्क्वायर, है ना। तो मास, प्रोडक्ट ऑफ मासेस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इन्हीं दो बातों को मिला दो, बन जाता है यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। क्या बन जाता है? Universal law of gravitation. तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में दो पॉइंट है। Gravitational force between two objects is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them, है ना। और ये फोर्स लगता किस डायरेक्शन में है? इन दोनों ऑब्जेक्ट को जोड़ने वाली जो लाइन है इसी लाइन के अलोंग रखता है। जैसे कि ये लाइन आपको दिख रही है, इसी लाइन के अलोंग ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है। वही लिखा है, the force is along the line joining the centre of two objects. इन दोनों ऑब्जेक्ट के सेंटर को जोड़ने वाली जो लाइन है ना, उसी लाइन के अलोंग ग्रेविटेशनल फोर्स लगता है, है ना। तो ये तीन बातें आपको समझ में आ गई। अब इसका ये जो, अ, मैथमेटिकल इक्वेशन है, इससे हम ग्रेविटेशनल फोर्स के फॉर्मूला तक पहुंच सकते हैं। कैसे पहुंच सकते हैं? तो मान लो हमने दो ऑब्जेक्ट ले लिया, ए और बी। एक का मास ले लिया कैपिटल एम, दूसरे का मास ले लिया स्मॉल एम, और दोनों ऑब्जेक्ट के सेंटर के बीच की जो दूरी है वो ले ली डी, है ना। तो अब हम किसके हिसाब से चलेंगे? यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के हिसाब से चलेंगे। तो यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या कहता है कि gravitational force between two object is directly proportional to the product of their masses. तो इनके मासेस का प्रोडक्ट क्या होगा? ये है कि नहीं? इसमें कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आगे चला जाए, है ना। चलो, समझ में आया कि नहीं? तो वही लिखा है, let the force of attraction, force of attraction मतलब gravitational force between the two objects हमने कितना मान लिया? एफ। तो according to universal law of gravitation the force of attraction is directly proportional to the product of their masses. और इनके मास को हमने कितना एज्यूम किया था? एक ऑब्जेक्ट का कैपिटल एम और दूसरे ऑब्जेक्ट का मास स्मॉल एम। तो इक्वेशन क्या बन गया? F is directly proportional to Capital M into small m, क्योंकि प्रोडक्ट ऑफ their masses के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ये पहला इक्वेशन बना कि नहीं? ठीक है, आगे चले, चलो अब क्या कह रहा है दूसरा इक्वेशन, दूसरा लॉ क्या, मतलब यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का दूसरा पॉइंट क्या कह रहा था कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो दोनों ऑब्जेक्ट, क्या दोनों ऑब्जेक्ट के, दोनों ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो दोनों ऑब्जेक्ट का सेंटर के बीच की जो दूरी कितनी वो कितना ले ली हमने, डी, है ना, और इसके स्क्वायर का स्क्वायर किया हमने और उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, है ना। ये हो गया दूसरा इक्वेशन। क्या हो गया ये दूसरा इक्वेशन हो गया। अब इन दोनों इक्वेशन को अगर हम मिला दें, पहला इक्वेशन ये और दूसरा इक्वेशन ये, इन दोनों को मिला दें तो क्या बनेगा? तो ये बनेगा F is directly proportional to capital M into small m upon D square बनेगा, है ना। देखो बना कि नहीं। अब नियम होता है कि जब भी कोई प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं। तो अगर हमको यहां प्रोपोर्शनल का साइन हटाकर इक्वल टू लगाना है तो मुझे कांस्टेंट लगाना होगा। तो हमने वही किया, प्रोपोर्शनल का साइन हटाया तो इक्वल टू लगाया, तो उसके लिए हमने एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट लगाया जिसको कहते हैं जी। तो यहां जो जी है वो क्या है, एक कांस्टेंट है जिसे क्या कहते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। और जी की वैल्यू और जी की यूनिट पूछी जाती है। अब यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट यानी जो कैपिटल जी है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस सेंस में है कि आप अर्थ पे हो, सन पे हो, जुपिटर पे हो, ब्रह्मांड में कहीं भी चले जाओ, कैपिटल जी की वैल्यू नहीं बदलेगी, यानी यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट की वैल्यू नहीं बदलेगी। अरे कांस्टेंट है ना, तो कांस्टेंट मतलब जो ना बदले, और यूनिवर्सल बोल रहे हैं मतलब पूरे यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में कहीं भी चले जाओ, इसकी वैल्यू नहीं बदलेगी। तो फिर ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला आ गया कि नहीं? क्या आया? F equal to G into capital M into small m upon D square. ये आ गया हमारे पास ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला, और इसी फॉर्मूले पे न्यूमेरिकल बनते हैं जो कि मैं अभी कराऊंगा, है ना। और इसमें याद रखना, ये जो कैपिटल जी है ये कांस्टेंट है जिसे हम क्या कहते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट, ठीक है। अब इस कांस्टेंट की एक वैल्यू होती है और यूनिट भी होती है। तो पहले हम यूनिट निकालते हैं। तो अगर मैं यूनिट निकालना हो तो मैं इसको थोड़ा अरेंज कर सकता हूं। कैसे अरेंज कर सकता हूं? मैं अगर जी को निकालना हो तो ये डी स्क्वायर एफ में मल्टीप्लाई कर दूं, एफ इंटू डी स्क्वायर, और ये दोनों नीचे चले जाएंगे, एम इंटू एम, तो F into D square upon M into M आया कि नहीं? F into D square upon M into M, ठीक है। अब F क्या है? ग्रेविटेशनल फोर्स, इसकी एसआई यूनिट क्या होगी? न्यूटन। इंटू डी क्या था? डिस्टेंस, तो डिस्टेंस की एसआई यूनिट क्या होती है? मीटर, तो मीटर का क्या हो जाएगा? स्क्वायर हो जाएगा। ये क्या था? मास केजी, और ये भी मास केजी, तो केजी का क्या? स्क्वायर, तो जी की यूनिट क्या आ गई? Newton metre square per KG square. क्या ये सही है? देखिए बिल्कुल सही है। तो आपको ये याद रखना है, और कभी भूल गए बाय चांस तो आप इस फॉर्मूले से आप जी का फॉर्मूला निकाल सकते हो, और उस फॉर्मूले में यूनिट रखकर आप जी की यूनिट निकाल सकते हो, जो कि कितनी होती है? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, है ना। और साइंटिस्ट जिनका नाम था हेनरी कैवेंडिश, इन्होंने जी की वैल्यू भी निकाली। कैसे निकाली होगी? तो इन्होंने एक ऑब्जेक्ट ले लिया, क्या? अर्थ। तो अर्थ का मास हमको पता है कितना होता है, अर्थ का मास सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर के जी। और अर्थ का रेडियस, ये जो डिस्टेंस है वो अर्थ का रेडियस ले लिया कितना? सिक्स पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर। तो जब इन्होंने वैल्यू रख दी तो कैपिटल जी यानी यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट का मैग्नीट्यूड निकल के आ गया, वो होता है six point six seven three into ten की power minus eleven newton metre square per KG square. तो ये रही एसआई यूनिट और ये रहा इसका वैल्यू, दोनों आपको याद रखना पड़ेगा। बिना इसको याद किए आप आगे कोई क्वेश्चन अगर पूछ लेगा तो सॉल्व नहीं कर सकते, है ना। समझ में आया कि नहीं? बहुत इजी है। तो हमने देखो स्टेप वाइज चले, ठीक है, और स्टेप वाइज चल के हमने फॉर्मूला डिराइव कर लिया, ठीक है। तो कारण भी पता कर लिया, और कारण था ग्रेविटेशनल फोर्स, और इसी ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला भी निकाल लिया, और इसी ग्रेविटेशनल फोर्स के फॉर्मूले में एक कांस्टेंट वैल्यू थी जिसे हम यूनिवर्सल ग्रेविटेशन कांस्टेंट कहते हैं, इसका यूनिट भी निकाल लिया और इसकी वैल्यू भी निकाल ली, है ना। चलिए आगे चलते हैं, अब क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, है ना। अब देखो यहाँ क्वेश्चन क्या दिया है, क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ो। What is the magnitude of gravitational force, यानी हमको ग्रेविटेशनल फोर्स निकालना है जब अर्थ किसके बीच, अर्थ और एक केजी ऑब्जेक्ट के बीच, जो कि कहां रखा हुआ है, अर्थ के सरफेस पे। इसका मतलब कुछ ऐसा है, ये रहा अर्थ, अर्थ की सरफेस पे एक ऑब्जेक्ट रखा है, ऑब्जेक्ट का मास एक केजी है, अर्थ का मास दे रखा है कितना, सिक्स इंटू टेन की पावर फोर के जी, और इन दोनों ऑब्जेक्ट के, अर्थ और इस ऑब्जेक्ट के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स निकालना है। तो मैं सबसे पहले क्या लिखूंगा, ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला F बराबर G M into M upon D square. अब हमारे पास जी पता है, हमको पता है कि नहीं? अरे अभी तो पढ़ा पढ़ा 6.673 इंटू टेन की पावर माइनस इलेवन, तो जी पता है, मास ऑफ अर्थ पता है, है ना, दिया है क्वेश्चन में, मास ऑफ ऑब्जेक्ट दिया है कितना, वन के जी, डी दूरी, तो दूरी किसके बीच में, अर्थ और इस ऑब्जेक्ट के बीच में, तो अर्थ और ऑब्जेक्ट के बीच में जो दूरी है, तो अर्थ के सेंटर से ये दूरी मेजर करेंगे तो ये दूरी किसके बराबर आएगी, अर्थ के रेडियस के बराबर, तो अर्थ का रेडियस भी दिया हुआ है, यानी सब कुछ दिया है, बस वैल्यू रखना है। तो आप रखो, जब आप इसको रखोगे, ठीक है, जी की वैल्यू अर्थ की मास, ऑब्जेक्ट का मास वन के जी और दूरी का स्क्वायर यानी कि 6.4 इंटू टेन की पावर सिक्स का स्क्वायर, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, 9.77 न्यूटन। मतलब मैं ऐसे कह रहा हूं, F equal to 6.673 into ten की पावर माइनस इलेवन, ये हो गया जी की वैल्यू। फिर mass of earth, mass of earth कितना है, सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी फोर, ये रख दिया, इंटू वन के जी ऑब्जेक्ट का मास अपॉन डी कितना है, डी रेडियस के बराबर होगा, तो रेडियस कितना दिया है 6.4 इंटू टेन की पावर सिक्स और इसका स्क्वायर, इसको सॉल्व करोगे 9.77 न्यूटन आएगा। ठीक है, समझ में आया, कोई दिक्कत? तो इसीलिए मैंने कहा कि ये फॉर्मूला आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बिना इस फॉर्मूले के आप इस चैप्टर में इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते। ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे चले क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए यहां क्वेश्चन में क्या पूछा है। क्वेश्चन में ध्यान से देखिए, if the distance between the two objects is double without changing their masses, मतलब कि दो ऑब्जेक्ट दिया हुआ था, है ना, एक का मास कैपिटल एम था, दूसरे का मास स्मॉल एम था, ठीक है, और इनके बीच की दूरी कितनी थी, डी, तो इनके बीच में लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स क्या था, F1। अब बोल रहा है नेक्स्ट कंडीशन कि दोनों का मास हमने चेंज नहीं किया, विदाउट चेंजिंग देयर मास, मतलब मास तो अभी भी कैपिटल एम और स्मॉल एम है, लेकिन हमने जो दोनों के बीच की जो दूरी थी उसको डबल कर दी, मतलब डी के जगह टू डी हो गया, तो जो नया ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कितना हो गया, है ना। तो जो नया वाला है वो तो F2 माना हमने, तो पुराना वाला जितना था उसका क्या हो गया, कितना हो गया, तो पुराना वाला हमने F1 माना था, माना था, तो F1 is equal to क्या हो जाएगा, F1 हो जाएगा, देखो G तो बदलेगा नहीं, capital M into small m upon D square.
अब यहाँ F2 निकाल लेते हैं। F2 हो जाएगा, G तो बदलेगा नहीं, m small m upon two D का स्क्वायर। तो टू डी का स्क्वायर करोगे तो ये कितना आएगा, G M M upon four D का स्क्वायर, ये आ जाएगा F2। अब यहाँ इतना देखो, G M M upon D square, G M M upon D square, ये तो F1 है ना, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, इसके जगह मैं F1 लिख सकता हूं। तो F2 बराबर इसके जगह मैंने F1 लिख दिया और नीचे 4 था, यानी कि डिस्टेंस को डबल करने पर जो नया फोर्स है वो पिछले वाले फोर्स का वन फोर्थ हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा। तो आंसर आया कि नहीं हमारा, क्या आया हमारा आंसर आया कि जो नया ग्रेविटेशनल फोर्स होगा वो डिस्टेंस को डबल करने से और मास को बिना चेंज किए अगर हम डिस्टेंस डबल कर रहे हैं तो नया ग्रेविटेशनल फोर्स पहले की तुलना में वन बाई फोर हो जाएगा। वन बाई फोर मतलब डिक्रीजेस बाई फोर टाइम्स, है ना, समझ में आया? तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे मान लो इसमें यह कर देता कि इसमें डिस्टेंस नहीं चेंज करता, डिस्टेंस चेंज नहीं करता, मान लो डिस्टेंस पहले भी डी था अभी भी डी है, मास डबल कर देता, तो मास डबल कर देता यानी ये जो m है वो m से टू एम हो गया और जो स्मॉल m है वो स्मॉल m से टू एम हो गया, तो फिर ग्रेविटेशनल फोर्स नया कितना होता बताइए। हाँ तो देखो चेंज डिस्टेंस में कोई चेंज हो नहीं रहा है, ठीक है। तो अब आप ही बताओ, डिस्टेंस में तो कोई चेंज हो नहीं रहा है, चेंज किसमें हो रहा है, प्रोडक्ट में। तो इसका मतलब कि अब पहले की तुलना में यहां दो मल्टीप्लाई हो गया, यहां दो मल्टीप्लाई हो गया, यानी कि फोर टाइम्स हो गया। क्या हो गया, फोर टाइम्स, ठीक है। तो अगर डिस्टेंस को नहीं बदलते, दोनों का मास डबल कर देते तो ग्रेविटेशनल फोर्स फोर टाइम्स हो जाता। लेकिन यहां क्या किया, यहां यह किया कि ग्रेविटेशनल फोर्स निकालने के लिए इसने आ, मतलब नया ग्रेविटेशनल फोर्स निकालने के लिए इसने ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट के बीच डिस्टेंस को डबल कर दिया, मास नहीं चेंज किया। तो इसके वजह से क्या हुआ, फोर टाइम्स घट गया, वन बाई फोर हो गया। अच्छा इसको ट्रिपल कर देता तो, तो नया ग्रेविटेशनल फोर्स वन बाई नाइन हो जाता, मतलब वन बाई नाइन टाइम्स हो जाता, यानी डिक्रीजेस बाई नाइन हो जाता। क्योंकि यहां देखो ना डी का स्क्वायर है, हर जगह फॉर्मूले में क्या है, डी का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर, तो वन बाई फोर टाइम्स हो गया। थ्री कर देते, मतलब अगर डिस्टेंस को थ्री टाइम्स बढ़ा देते बिना मास को चेंज किए, तो जो नया फोर्स है वो वन बाई नाइन टाइम्स हो जाता प्रीवियस का, यानी डिक्रीजेस बाई नाइन टाइम्स हो जाता, क्योंकि यहाँ स्क्वायर है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये रहा इस चैप्टर का पहला टॉपिक ग्रेविटेशन, जिसमें हमने ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है और उस पे बेस्ड हमने क्वेश्चन किया, है ना। नेक्स्ट सेशन में हम मतलब अगला टॉपिक पढ़ेंगे जो कि मैंने आपको बता रखा है, है ना। तो I hope you like the session. Join करने के लिए थैंक यू सो मच। इसी तरह Adda247 class 9 एंड 10 के साथ पढ़ते रहिए और आप आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। Thank you.